तो यार पिछले वीडियो में हमने while and do while loops को देखा और आज के इस वीडियो में हम For loops को देखेंगे और for loop सबसे इम्पोर्टेंट loop है इन सब loops में से। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं कहाँ पे है For loops वहाँ पे स्विच कर जाऊँ और ये मेरे पास यहाँ पे For loops रही, ठीक है। और जो For loop होती है यार ये क्या काम करती है, the for loop is control flow statement that is use to execute a set of statements or repeatedly for a fixed number of times. The syntax of for loops is as follows. तो ये आपके पास For loops जो होती है वो भी ए, कोई भी आपकी स्टेटमेंट उसे रिपीट करवाने के लिए इस्तेमाल की जाती है, ठीक है, ताकि बार बार एग्जीक्यूट करवा सकें सेम ही स्टेटमेंट को हम। तो इसका जो सिंटैक्स होता है वो यह होता है फॉर उस, और सबसे पहले इनिशियलाइजेशन आती है आपके पास। इनिशियलाइजेशन जो आपने वेरिएबल क्रिएट करना होता है, इनिशियलाइज करना होता है। उसके बाद आती है कंडीशन। कंडीशन के बारे में पहले बता चुका हूँ, बूलियन एक्सप्रेशन होता है ये। इंक्रीमेंट मीन के क्या उसका वो कहाँ तक चलेगी, ठीक है, ए, मतलब उसकी क्या यहाँ पे रेट क्या रहेगा उसका। ये आप आसान अल्फाज में बोलो तो यार ए, काम क्या करना है उसने, उसका काम यहाँ पे रहेगा कि जो आपकी loop है ये किस तरह से काम करेगी। तो अभी अगर मैं यहाँ पे इसे स्टार्ट करूँ और उससे पहले आप देख लो कि यार For loop जो होती है किस तरह से वर्क करती है और ये कहाँ निकल गया यार, नीचे आना पड़ेगा मुझे। और जो For loop होती है ना यार ये बहुत ही सिंपल है, अगर आपने पिछली जो वाइल और do while loops को देखा होगा तो। तो यहाँ पे जो For loops होती है इसमें क्या होता है, सबसे पहले the initialization expression is executed once at the beginning of the loop. हर मरतबा क्या होगा, जो आपने एक्सप्रेशन लिखा होगा, जिस तरह इसमें हमने लिखा है for int i is equal to one, ठीक है, ये क्या होगा, एग्जीक्यूट होगा। और उसके बाद क्या होगा, the condition is evaluated at the beginning of each iteration of the loop, ठीक है। हर मरतबा क्या होगा कि हर मरतबा आपके पास कंडीशन चेक की जाएगी। If it is condition, if the condition is true the statement inside the loop are executed, if the condition is false the loop is exist, ठीक है। तो जो आपके पास loop होगी, अगर उस जो कंडीशन ट्रू है तो वो प्रिंट हो जाएगी, अदरवाइज़ वो प्रिंट नहीं होगी, वहाँ पर आपकी कंडीशन जो जो आपकी loop होगी टर्मिनेट हो जाएगी। The increment expression is executed at the end of each iteration of the loop. और जो इंक्रीमेंट एक्सप्रेशन होगा वो हर loop के एंड पे आएगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं इसको देखूँ कि ये एक सिंपल मेरे पास प्रोग्राम लिखा हुआ है, ए, अगर यहाँ पे आऊँ और मैं एक नई फ़ाइल बनाऊँ, जिस तरह हमने पिछले While Loop के लिए बनाई थी, यहाँ पे आके नई फाइल बनानी है मुझे फॉर, और मेरे पास आई for loop, for loop dot C, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं आऊँ और हैश, यार यहाँ ए, अभी हर चीज़ मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे सिर्फ इसे कॉपी करूँगा और यहाँ पर आके पेस्ट कर सकता हूँ मैं, तो ये मेरा टाइम सेव करेगी।
तो यहाँ पे सबसे पहले आता है मेरे पास इंट आई। अब, अब इस मरतबा ना, ठीक है, इस बार मुझे ये सारी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है, वो मेरे पास बहुत ही सिंपल एक सोल्यूशन है, और वो ये है कि यार मैं यहाँ पे आके जिस तरह ये लिखी है ना loop, ठीक है, इसी तरह इसे लिख दूँ, I is equal to one, ठीक है, एक मर्त यहाँ पे मैं वेरिएबल क्रिएट करूँ, यहाँ यहीं से इसे इनिशियलाइज़ करूँ और बस यहाँ पे for loop for loop लिखूँ लिखूँ इंट आई, ठीक है, और आई तो पहले से आ गया मेरे पास यार, इसे इज़ इक्वल टू वन कर दूँ, और जो मैं कहूँ इससे कि यार ये क्या होगा, ये इक्वल होगा या लेस देन होगा किससे, टेन से, और इंक्रीमेंट ऑपरेटर भी मेरे पास आ गया। अभी यहाँ पे क्या करना है मुझे, यहाँ पे इसको प्रिंट करवाने के लिए प्रिंट एफ लिखना है, और आप तो जानते ही हो पिछले यहाँ पे परसेंटेज डी और आई लिखना पड़ेगा मुझे, तो ये यहाँ पे काम ख़त्म हो गया। और आप देखोगे यार कितना सिंपल है ये For loop को यूज़ करना, बनस्बत के जिस तरह आप वाइल और Do While Loop को यूज़ करते थे। और रिटर्न ज़ीरो लिखूँ यहाँ पे अगर मैं, तो यहाँ पे काम मेरा ख़त्म हो जाता है। और इसको मैं अभी प्रिंट करवा के देख देखूँगा कि ये क्या क्या करता हूँ। ये देखो आ गया ये। अब ये देखो एक ही लाइन में आया, तो ये अभी न्यू लाइन में हर एक को चाहेंगे हम हर नंबर जो है हमारा न्यू लाइन में आए, तो इस तरह से लिख लेंगे वन टू थ्री। और ये हमने क्या किया, सिर्फ एक ही लाइन में वेरिएबल क्रिएट करके उसे इनिशियलाइज भी कर दिया कर दिया और उसके बाद कंडीशन भी लिख दी और इंक्रीमेंट जो हमने लिखना था ऑपरेशन वो भी लिख दिया। तो यार ये काम आपके पास जो होती है For loop इस तरह से करती है, और ये बहुत इतनी सिंपल है यार ये, ठीक है। अभी यहाँ पे अगर मैं मज़ीद इसको देखूँ और उसके बाद एक प्रॉब्लम करेंगे हम, सो और बस ये इतना ही, ठीक है। और इसमें क्या किया है, this loop initialize the variable I to one, check if the I is less than or equal to ten and increments is I by one after each iteration. देखो यार मैं आसान वर्ड में आपको समझाता हूँ। जो आई होता है ना आपके पास, हमने कहा ये वन के इक्वल है, ठीक है। और दूसरी जो हमने कंडीशन लिखी, हमने कहा आई को तुमने रिपीट करवाना है, कितनी दफ़ा रिपीट करवाना है ये लिखा हमने यहाँ पे दस दफ़ा, दस दस तक लिखना है। अभी करना क्या है उसमें, एक एक नंबर को ऐड दस मरतबा इससे यहाँ पे कितनी मरतबा एग्जीक्यूट करवाना है, ठीक है। और ये हमने लिख दिया दस मरतबा एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट करवाना है इससे। अब करना क्या है कि हर मरतबा वन को ऐड करना है इसमें, और वन को ऐड क्यों करना है यार, उसकी रीज़न, और वन को ऐड क्यों, ये इंक्रीमेंट लिखा तो इंक्रीमेंट ऑपरेटर जानते हो यार आप कि इंक्रीमेंट जो ऑपरेटर होता है वो आपके जो जो वेरिएबल होता है उसमें वैल्यू को इंक्रीज़ करता है बाय वन, ठीक है। तो ये हमने लिख दिया आई जो है आपके पास वन है, ठीक है। अब ये कंडीशन को चेक करेगा, जब भी एग्जीक्यूट होगा कंडीशन को चेक करेगा, आई जो आई की वैल्यू होगी वन में ये वन को ऐड करेगा, टू हुआ, ठीक है। अब उसने चेक किया कि यार ये टेन से जो मेरे पास कंडीशन है वो ट्रू है या नहीं। यहाँ पे अगर ये टेन से कम हुआ या फिर टेन के इक्वल हुआ तो ये क्या करेगा, एग्जीक्यूट करवा देगा, नहीं तो यहाँ पे टर्मिनेट हो जाएगी loop आपकी। अगर फिर से ये चेक करेगा, अभी टू हो गया, टू में फिर से वन ऐड करेगा, अब जब ये दोबारा चेक करेगा कि टेन से ये कम है या इससे ज़्यादा है, तो बिल्कुल टेन से थ्री कम ही है, ठीक है, तो क्या करेगा, एग्जीक्यूट करवा देगा। इसी तरह चलता चलता ये टेन तक पहुंच जाएगा और अब उसमें वन ऐड करेगा तो इलेवन होगा। इलेवन आपको पता है नाइन टेन के इक्वल और नाइन टेन से छोटा है, तो टेन से अभी वैल्यू क्या हुई, इंक्रीज़ कर गई। तो अभी क्या होगा, आपकी इस मरतबा आपकी जो loop होगी for loop टर्मिनेट हो जाएगी, नेक्स्ट कोई भी वैल्यू प्रिंट नहीं करवाएगी। तो यार अभी ये था आपके पास for loop. और अब अभी एक मैं छोटा सा प्रोग्राम लिखता हूँ और वो क्या है कि हम यार फैक्टोरियल फाइंड करेंगे। अगर आपको नहीं पता फैक्टोरियल का, तो फैक्टोरियल क्या होता है तो यार आप जाकर चेक कर लो गूगल पे, ठीक है। और बहुत ही मतलब यहाँ पे क्या करूँ मैं, इंट आई कर यार इंट एन कर लेता हूँ, एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, मैं समझा देता हूँ यार, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि फैक्टोरियल का मैं समझा देता हूँ आपको। और उसके बाद क्या करना है यार हमें, ए, अगर मैं एन के फैक्टोरियल की बात करूं तो यहाँ पे अगर मैं इसे यहाँ पे कमेंट डालूं और एन के फैक्टोरियल को आपको समझाना चाहूँ तो यार मेरे पास एन जो होगा ना इसका फैक्टोरियल ये होगा, यहाँ पे इक्वल आएगा, वन आएगा, ठीक है, और मल्टीप्लाई टू होगा, उसके बाद मल्टीप्लाई थ्री होगा और ऐसे ही आपके पास मल्टीप्लाई एन हो जाएगा ये, ठीक है। एन क्या होगा, एन हमारा नंबर होगा, जो भी नंबर हम एंटर करेंगे वो इस तरह से होगा। सबसे पहले वन से वैल्यू मल्टीप्लाई होगी, one two one the two, two three the six, और जो भी वैल्यू यहाँ पे ऐड करें लिखेंगे हम वो इससे मल्टीप्लाई होके आ जाएगी। तो अभी आगे चलते हैं और मैं आपको ये पूरा प्रोग्राम लिख के दिखाता हूँ और आपको समझ आ जाएगी यार। अभी यहाँ पे एक तो मुझे चाहिए टोटल इसकी वैल्यू, टोटल क्या वैल्यू होगी वो देखनी है मुझे, और टोटल जो वैल्यू होगी इसकी वो होगी आपके पास वन, ठीक है। अभी वन क्यों लिख रहा हूँ ये भी समझाऊंगा यार मैं आपको। Int I is equal to, इसे भी वन करके छोड़ देना है आपने, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये तो हमने कर ही लिया, ठीक है। अभी यहाँ पर यार इससे पहले ना आप एक एक काम करना कि यहाँ पर स्कैन एफ कर लिख लेना ताकि यूज़र कोई नंबर एंटर तो कर सके ना, ठीक है। स्कैन एफ लिखोगे तो यूज़र कोई नंबर एंटर कर सकेगा और परसेंटेज डी लिख के हम ये पॉजिटिव इंटीजर के लिए फैक्टोरियल इसका फाइंड करने के लिए प्रोग्राम लिख रहे हैं, आपने ये चीज़ अपने जहन में रखनी है। तो ये हमने कर लिया। इसके बाद क्या किया, ए, बस ये अभी प्रिंट को यार यहाँ पे आऊँ मैं और for loop को लिख लिख लूँ यहाँ पे मैं, और यहाँ पे मैं कहता हूँ जी जो मेरे पास इंट है, ठीक है, ये मेरे इंट है वो मेरे पास वन के इक्वल है, ठीक है, वन के इक्वल रख देता हूँ इसे मैं। और आई जो है वो या तो इक्वल हो या फिर लेस देन हो एन से, और आई में क्या करना है हमने प्लस करवाना, इंक्रीमेंट ऑपरेटर अप्लाई करना है इसमें, ठीक है। अभी गौर से देखो यार क्या किया हमने, फोर, उसके बाद For loop का सबसे पहले इनिशियलाइज़ किया इसे, ठीक है, वैल्यू असाइन की, पहले भी हमने कर दी थी, इसे करने की ज़रूरत नहीं थी वैसे, लेकिन हमने कर दी। और आई हमने क्या किया, हमने बोला एन के इक्वल होगा या फिर उससे कम होगा, और उसके बाद आई आता है आपका, आपके, आपके पास, हमने इंक्रीमेंट ऑपरेटर अप्लाई किया यहाँ पे, और यहाँ पे अभी ए, सारा हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। सिर्फ अभी यहाँ पे मुझे टोटल लिखना है और टोटल लिख के इज इक्वल टू टोटल, और यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देना है मुझे ए, आपके पास जो आई है उससे, ठीक है, आई से मल्टीप्लाई करना है, और यहाँ पे आई मेरा वो इंटीजर होगा, वो नंबर होगा जो हमने यहाँ पे एंटर किया होगा। और उसके बाद यहाँ से निकलूँ मैं, और इसको प्रिंट करवाने के लिए प्रिंट एफ फंक्शन का यूज़ करेंगे। आपको पता है यार प्रिंट एफ फंक्शन जो होता है हमारा, ये आपके पास जो आउटपुट फंक्शन है सी का, सी की स्टैंडर्ड लाइब्रेरी में मौजूद होता है, ये आउटपुट फंक्शन होता है आपका, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं इस कोड को रन करूँ अभी तो आप देख सकोगे यार क्या करता है। यहाँ पे मुझे नंबर एंटर करना है, मैं नंबर अगर फोर एंटर करता हूँ तो ट्वेंटी फोर आया मेरे पास आंसर, और ट्वेंटी फोर ही आना चाहिए था। अभी ये ट्वेंटी फोर क्यों आया, क्योंकि यार देखो आप टू वन दा टू, टू थ्री दा सिक्स, और सिक्स को अगर आप फोर से मल्टीप्लाई करो तो आपके पास ट्वेंटी फोर ही आएगा। तो ये हमने एक छोटा सा प्रोग्राम लिखा फैक्टोरियल फाइंड करने का। अभी अगर आप चाहते हो कि आप सम ऑफ नंबर्स फाइंड करो तो यार इसके लिए भी बहुत ही सिंपल है यार, कुछ भी नहीं करना, सिर्फ आपको यहाँ पे आके मल्टीप्लाई की जगह पर प्लस लगा देना है। तो आप अभी अगर मैं दिखाऊँ आपको, और जो आपके पास सम फाइंड करते हैं उसका भी तरीका कार यही होता है। अभी अगर मैं यहाँ पे फोर करूँ तो यहाँ पे मेरे पास इलेवन आंसर आ रहा है, और ये क्यों आ रहा है देखो यार, one plus two plus three और क्या है, क्या होगा ये आपके पास होगा फाइव, और फाइव के बाद आ जाता है सिक्स, और ये सिक्स होगा, ये सॉरी सिक्स होगा, और सिक्स में आप फोर अगर एंटर करो, ऐड करो तो आपके पास टेन होता है, और टेन में क्या होगा बाद में आपके पास वन यहाँ से ऐड होगा जो आपने कंडीशन लिखी हुई है इंक्रीमेंट की, ठीक है। तो यहाँ से वन ऐड होगा और उसके बाद आपके पास इलेवन आंसर आ जाएगा। तो ये थी यार आपके पास फोर loops. मुझे, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ए, समझ अच्छे से आ गई होगी। अगर फिर भी समझ नहीं आई तो यार कमेंट करो नीचे कि किस पॉइंट से आपको समझ नहीं आई। मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो का जो भी यहाँ से आपको कन्फ्यूजन हुई, कंफ्यूज हुए आप, तो मैं आपको यहाँ पे इसका आंसर करूँगा। और thank you so much guys for watching this video. I will see you next time.